Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आज आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो let's see आज आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके लिए और कैसा फील कर रहे हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास किंग ऑफ पेंटिकल्स। सो इस डेक में किंग ऑफ पेंटिकल्स बहुत ज़्यादा आता है हमेशा। द टावर, और ये टावर कार्ड I feel बहुत कम आया है इस डेक में। सो, आप लोगों के दरमियान में कोई टावर मोमेंट आया है, कुछ बड़ा unexpected. Ace of pentacles, okay, next is wow, king of cups. Bottom of the deck पर हमारे पास है nine of pentacles. Okay, so ये इंसान आपके लिए क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। आप लोगों की रीडिंग के सेंटर में एस ऑफ पेंटिकल्स है, जो कि एक नई शुरुआत का इंडिकेशन है। ये इंसान आपके साथ एक नई शुरुआत चाहते हैं, आपके साथ फिर से स्टार्ट करना चाहते हैं, क्लीन पेज के साथ स्टार्ट करना चाहते हैं, because with the tower moment I feel कि जो पहले था वो सब ख़त्म हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, um, और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा पेनफुल था, हर्टिंग था आप दोनों के लिए। uh, चीज़ें बहुत ज़्यादा उनकी फाउंडेशन मज़बूत नहीं थी, मज़बूत फाउंडेशन पर नहीं बना था कनेक्शन, तो सारी चीज़ें ख़राब हो गई आप लोगों के दरमियान। बट ये इंसान आपके साथ एक नई शुरुआत चाहते हैं और ये शुरुआत सच्चाई के साथ करना चाहते हैं। ये इंसान बहुत जेन्युइनली आपका अच्छा चाहते हैं, जेन्युइन इनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं with the king of cups, और हमेशा चाहते हैं कि आप जहाँ भी हों खुश हों। बट इस सिनारियो में मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान जेन्युइनली आपको एक कनेक्शन, एक रिलेशनशिप ऑफ़र करना चाहते हैं। I don't know ये क्या सिचुएशन है आप लोगों के दरमियान, बट uh, मुझे ये मेनली नज़र आ रहा है कि ये इंसान आपके साथ कनेक्शन, रिलेशनशिप चाहते हैं, बड़ा सीरियस रिलेशनशिप चाहते हैं। इनकी डिज़ायर है आपके साथ एक serious relationship. I also feel कि ये इंसान बड़े वेल्दी हैं, uh, यानी एक अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल है इनका। ये इंसान बहुत खूबसूरत, चार्मिंग हो सकते हैं। ये इंसान फाइनेंशियली I feel के अच्छे हैं, स्टेबल हैं, चाहे मेल हो या फीमेल, खूबसूरत दिखते हैं, नीट एंड क्लीन रहते हैं। सो, ये जो भी मुझे हिंट्स नज़र आ रही हैं मैं वो आपको दे रही हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि आपके पर्सन हैं या नहीं। सो I really feel कि ये इंसान बड़े कूल एंड काम किस्म के इंसान हैं, but at the same time अगर इन्हें किसी से प्यार होता है तो ये बड़े इंटेंस भी हैं। With this king of cups ये बड़ी इंटेंस एनर्जी भी है मेरे लिए।
When it comes to love. So ये इंसान बहुत इंटेंसली और डीपली आपसे प्यार करते हैं। और अगर हम ख़ास तौर पे आज की बात करें, क्योंकि हम उनकी आज की फीलिंग्स देख रहे हैं, ये इंसान बहुत आपको मिस कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, आंखें बंद करके आपको इमेजिन कर रहे हैं और आप इनके दिल में हैं बहुत ज़्यादा। आज आपके बारे में ये सोच रहे हैं, नो मैटर what, जो भी सिचुएशन है इस वक्त आप लोगों के दरमियान, ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, आपकी लाइफ कैसी जा रही है। ये इंसान आपके बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं। मुझे एक ये चीज़ भी नज़र आ रही है कि एक बड़े ही अनएक्सपेक्टेड मोमेंट पर ये इंसान आपको रिलेशनशिप ऑफ़र करेंगे, आपको लव ऑफ़र देंगे। बड़ी स्टेबल ऑफ़र है ये, जो भी ऑफ़र है। सो आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे जब ये इंसान आपको ये लव ऑफ़र देंगे, ये कमिटमेंट ऑफ़र, ये रिलेशनशिप ऑफ़र देंगे। सो ये इंसान आज यही सोच रहे हैं, यही फील कर रहे हैं कि कब, कैसे, कहाँ उन्होंने आपको ये लव ऑफ़र देनी है। मुझे ये भी फील हो रहा है कि वो आपको कोई सरप्राइज़ भी दे सकते हैं, आम, कुछ सरप्राइज़ भी दे सकते हैं, कुछ बड़े क्रिएटिव अंदाज में वो कुछ प्लान कर सकते हैं आपके लिए, मुझे ये भी नज़र आ रहा है। I also feel कि ये इंसान बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है, लेकिन उनका पूरा इरादा है, इस वक्त वो सोच रहे हैं कि वो आपसे कुछ एक्सप्रेस करना चाहते हैं और बड़े अच्छे वे में, बड़े क्रिएटिव वे में अपना प्यार एक्सप्रेस करना चाहते हैं, बहुत लविंगली आपको परस्यू करना चाहते हैं, अप्रोच करना चाहते हैं आपको, um, क्योंकि ये ऑफ़र है और ये बड़ी क्रिएटिव ऑफ़र है जो वो आपको देना चाह रहे हैं। uh, मुझे ये भी फील हो रहा है कि मे बी बहुत कम लोगों के लिए एक मैसेज आ रहा है कि शायद वो आपके साथ मिलकर कोई प्रोजेक्ट करना चाहते हैं। uh, वो आपको ऑफ़र करेंगे कि चलो मिल के ये काम कर लेते हैं, चलो मिल के यूट्यूब चैनल बना लेते हैं, जब हम ये करेंगे तो हमारा रिश्ता जो है वो और अच्छा हो जाएगा। अंदर वो ये सोच रहे होंगे कि रिश्ता अच्छा हो जाएगा, एक दूसरे को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड होगा। सो हो सकता है कि वो कुछ ऐसा भी आपको ऑफ़र करें। सो ये आपकी quick energyupdate थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.